hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका Remedies And Recipes For You में। तो आज मैं आपको पपीता खाने के फ़ायदे के बारे में बताने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पपीता एक ऐसा फल है जो सभी जगह आसानी से भी मिल जाता है और यह बहुत ही फ़ायदेमंद भी होता है। अगर आपको अपना वज़न कम करना है तो आप अपने खाने में पपीते को ज़रूर शामिल करें। पपीते में मौजूद फाइबर्स वज़न घटाने में मददगार होते हैं। पपीता रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। पपीते में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने की ज़बरदस्त क्षमता होती है। यह शरीर में आवश्यक विटामिन सी की मांग को पूरी करता है। अगर आप नियमित पपीते का सेवन करते हैं तो आपके बीमार होने की आशंका काफ़ी कम हो जाती है। पपीता खाने से आंखों की रोशनी भी बढ़ती है। अगर आप नियमित तौर पर पपीते का सेवन करते हैं तो आपके आंखों की रोशनी तो बढ़ेगी ही, क्योंकि इसमें विटामिन ए पर्याप्त मात्रा में मिलता है, जो आपकी आंखों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। पपीता कोलेस्ट्रॉल को भी कम करता है। पपीता विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है। इसमें प्रचुर मात्रा में फाइबर मौजूद होता है, जिसके चलते यह कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करने में काफ़ी असरदार है। पपीता आपके डाइजेशन को भी दुरुस्त रखता है। नियमित पपीते का सेवन डाइजेशन सिस्टम को दुरुस्त रखता है और पपीते में कई पाचक एंजाइम्स के साथ ही इसमें कई डाइटरी फाइबर्स भी होते हैं, जिसकी वजह से पाचन क्रिया सही रहती है। पपीते का सेवन पीरियड्स के दौरान भी फ़ायदेमंद होता है। पीरियड्स के दौरान जिन महिलाओं को दर्द की शिकायत होती है, उन्हें पपीते का सेवन करना चाहिए, जिससे जहां पीरियड साइकिल नियमित रहता है और पीरियड के दौरान होने वाले दर्द में भी आराम मिलता है। रोज़ाना पपीते का सेवन करें। अगर आपके होठों में झुर्रियां हैं तो पपीते का सेवन करें। पपीता कब्ज और पेट की अन्य समस्याएं दूर करने के साथ ही झुर्रियों को भी दूर करता है। इसके अलावा पपीते को एक कटोरे में पीस लें और उसमें थोड़ा सा शहद मिला लें। इसके बाद आपका पेस्ट बनकर तैयार हो जाएगा, जिसको आधे घंटे तक होठों पर लगाए रहें, फिर पानी से धो लें। कुछ ही दिनों में आपके होठों की झुर्रियाँ गायब हो जाएंगी और आपके होंठ गुलाब की पंखुड़ियों की तरह खूबसूरत हो जाएंगे। दोस्तों, अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.